दोस्तों, जो ज़िंदगी में असफल होते रहते हैं लेकिन कोशिश करते रहते हैं, वो अपने नाम का परचम पूरी दुनिया में लहरा देते हैं। आज मैं बॉलीवुड एक्टर Raj Kumar Rao की लाइफ स्टोरी के बारे में बात करने वाला हूं। वीडियो आरंभ करते हैं। आइए जानते हैं इनकी लाइफ स्टोरी के बारे में। Raj Kumar Rao का जन्म 31 अगस्त उन्नीस सौ चौरासी को गुड़गांव, हरियाणा में हुआ। राजकुमार बचपन में अपनी फैमिली के साथ हर संडे मूवी देखा करते थे और ये सोचते थे कि मैं भी एक एक्टर बन सकूं। वह बड़े-बड़े एक्टर्स की आवाज़ भी निकाला करते थे और राजकुमार ने अपनी शुरुआती पढ़ाई Blue Bells Model Senior Secondary School से की। पढ़ते-पढ़ते उन्होंने एक्टर बनने की ठान ली थी और सोचने लगे कि शाहरुख खान भी तो सेल्फ मेड हैं, जब वह इतने बड़े एक्टर बन सकते हैं तो मैं क्यों नहीं। और इसी सोच से चलते हुए इन्होंने आत्माराम सनातन धर्म कॉलेज से आर्ट की डिग्री ले ली और एक्टिंग के लिए वे अलग-अलग थिएटर में भी काम करने लगे। वे दिल्ली के थिएटरों में ज़्यादा वक्त बिताने लगे थे और बाद में राजकुमार ने पुणे की फिल्म एंड इंस्टीट्यूट से भी एक्टिंग सीखी और बाद में मुंबई आ गए। इन्होंने कई ऑडिशन भी दिए और कई सारे कास्टिंग डायरेक्टर से भी मिले, लेकिन उन्हें कुछ हासिल नहीं हुआ। और काफ़ी संघर्षों के बाद वो दिन आया 2010 में जब उन्हें रन मूवी में एक छोटा सा किरदार मिला और यहाँ से ज़्यादा कुछ हासिल तो नहीं कर सके, लेकिन एक दिन उन्हें दिवाकर बनर्जी का एड मिला जिसमें दिवाकर बनर्जी को एक एक्टर की ज़रूरत थी और यह वो एड पढ़कर दिवाकर बनर्जी से मिलने चल पड़े और इनकी काबिलियत की वजह से इन्हें दिवाकर बनर्जी ने सेलेक्ट कर लिया। इन्हें एलएसडी नाम की फिल्म में काम मिला जिसमें इन्होंने बहुत अच्छा किरदार निभाया और यह अच्छा काम करते रहे।
और इन्होंने स्त्री, शादी में ज़रूर आना, रागिनी एमएमएस और गैंग ऑफ वासेपुर जैसी फिल्मों में काम किया। इनके पास तीन फिल्म फेयर और एक नेशनल अवार्ड भी है। इनकी लेटेस्ट फिल्म का नाम Chhallang है जो कुछ ही टाइम में आने वाली है। दोस्तों, ये थी राजकुमार की लाइफ स्टोरी। ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दें और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें।